friends, आज की इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं एक socket को दो सप्लाई से कैसे ऑपरेट किया जाएगा। यानी कि एक socket के अंदर दो सप्लाई है, एक हमारी ग्रिड से सप्लाई आती है वो वाली जो गवर्नमेंट से सप्लाई आती है, और एक हमारी जो inverter से सप्लाई होती है वो वाली। यानी कि एक socket के अंदर दो सप्लाई कैसे कनेक्ट कर, करेंगे। इसके लिए हम एक socket लेने वाले हैं आपको समझाने के लिए, और यहाँ पे एक वन way switch लेंगे। वन way switch आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसके पीछे दो टर्मिनल होते हैं, और एक two way switch लेंगे फ्रेंड्स जिसके पीछे तीन टर्मिनल होते हैं, ठीक है। और सामने से कुछ ये एरो भी दिख जाएंगे और या फिर राउंड शेप के आपको निशान मिल जाएंगे। तो इसकी वायरिंग कैसे करेंगे जिससे कि ये inverter से भी चले और हमारी ग्रिड से सप्लाई आए उससे भी चले। मान लेते हैं हमारी ग्रिड से सप्लाई चली गई है और इमरजेंसी में हमें इस socket के अंदर कुछ लगा के हमें चलाना है, तो उसको हम inverter पे भी चला सकते हैं। और जब हमारी ग्रिड से सप्लाई आ जाएगी तो उसको हम चेंज करके ग्रिड से सप्लाई को कनेक्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमारी socket होती है उसके टर्मिनल को समझ लेते हैं कि कहाँ पे कौन सा टर्मिनल पे कौन सी वायर कनेक्ट करते हैं। तो जहाँ पे एन लिखा होता है फ्रेंड्स, वहाँ पे हम न्यूट्रल वायर कनेक्ट करते हैं हमेशा, और जहाँ पे एल होता है वहाँ पे हम phase वायर यानी कि लाइन वायर कनेक्ट करते हैं। और यहाँ पे ऊपर का जो टर्मिनल है वो अर्थिंग का टर्मिनल होता है फ्रेंड्स, ठीक है। अगर आपने अर्थिंग कर रखी है तो अर्थिंग कर लीजिएगा। तो अभी हम इसकी वायरिंग करते हैं। तो यहाँ पे आपको मैंने बताया कि इसके अंदर जो लाइन वाला एल वाला टर्मिनल है वहाँ पे हम एक वायर जोड़ेंगे और उसको हम, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं ये लाइन का है, तो यहाँ पे हम इस, इस वायर को जोड़ लेंगे और अच्छे से टाइट कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये वीडियो देखने के बाद अगर आपके मन में कोई सवाल सुझाव है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, हम आपका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। तो इस तरह से ये यहाँ पे कनेक्ट हो गया है। अभी हमें क्या करना है फ्रेंड्स, ये हमारा वन way switch है। वन way switch के जहाँ पे हमें, जहाँ पे हमारा वन way switch लगेगा वहाँ तक हमें इसको कट कर लेना। वैसे तो ये स्विच बोर्ड के अंदर फिट होता है फ्रेंड्स, मैं आपको समझाने के लिए इसको ओपनली ऐसे ही समझा रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। इसको आपने जो वन way switch है उसके ऊपर वाले पॉइंट पे इसको जोड़ देना है, ठीक है फ्रेंड्स। ये यहाँ पे जुड़ गया है। अभी क्या करना है फ्रेंड्स, जो हमारा इसको लाइन वाइज लेके चलते हैं। पहले socket में हमने कनेक्ट किया, उसके बाद स्विच में। अभी स्विच का जो दूसरा टर्मिनल है वहां पे कनेक्ट करते हैं वायर को। तो हम स्विच के नीचे वाले पॉइंट पे वायर को कनेक्ट करेंगे यहाँ पे।
ठीक है फ्रेंड्स, ये यहाँ पे कनेक्ट हो गई है। अभी हम इसको थोड़ा साइड में रखते हैं, इसको भी ज़्यादा लंबी ना रखते हुए इसको भी कट कर लेते हैं। ठीक है, और इसको छील के जो हमारा two way switch है फ्रेंड्स, ये two way switch है। two way switch का जो बीच वाला पॉइंट है, बीच का पॉइंट है, वहाँ पे हम इस वायर को कनेक्ट कर देंगे। बीच वाले पॉइंट पे कनेक्ट करनी है फ्रेंड्स, आपको ये ध्यान रखना है बीच वाले पॉइंट पे। ठीक है, तो अभी ये एक सीरीज टाइप बन गया है। पहले यहाँ पे सप्लाई आएगी, फिर यहाँ पे आएगी, फिर यहाँ पे आएगी। ठीक है, इस तरह से इसके अंदर सप्लाई जाएगी। लेकिन अभी हमें क्या करना है, जो दो सप्लाई आएगी उसको कहाँ पे कनेक्ट करना है वो वाली देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं ये दो कलर की वायर है जो कि ग्रिड से सप्लाई आएगी। ठीक है, इसके अंदर जो येलो कलर का है वो न्यूट्रल वायर है और इसके अंदर जो रेड कलर का है वो phase वायर है। तो हमें क्या करना है फ्रेंड्स, जो हमारा रेड कलर का वायर है, ये वाला वायर है, phase वायर है, उसको हम एक ऊपर वाले टर्मिनल पे जोड़ देंगे यहाँ पे। फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर जरूर कर देना। और अगर आप हमारी इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, यानी कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कर लेना फ्रेंड्स। ठीक है, तो यहाँ पे हमने ये एक वायर जोड़ ली है। अभी हमें क्या करना है, जो हमारी inverter से सप्लाई आएगी, जो हमारा inverter से phase आएगा, वो ये वाइट कलर का वायर है फ्रेंड्स, जिससे कि हम inverter की सप्लाई को लेके आने वाले हैं। तो हम क्या करेंगे, इस वायर को, जो inverter की वायर है उस वायर को हम स्विच के नीचे वाले पॉइंट पे जोड़ेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, ये यहाँ पे जुड़ गई है। अभी हमें जो न्यूट्रल है हमारा, उस न्यूट्रल वायर को थोड़ा एक्सटेंड कर लेंगे, यानी कि थोड़ा लंबा कर लेंगे। तो लंबा करने के लिए हम थोड़ी वायर लेंगे और इसको अच्छे से ज्वाइंट यहाँ पे लगाएंगे ताकि हमारा ये ज्वाइंट खुले ना, और इसको अच्छे से टाइट करके और इसके ऊपर पीवीसी टेप लगा देंगे। फ्रेंड्स पीवीसी टेप लगाना बहुत ही ज़रूरी है। अगर हम इसको ऐसे ही खुला छोड़ देंगे तो कहीं ना कहीं टच हो जाएगा और ये शॉर्ट सर्किट हो सकता है, जिससे कि कोई करंट लग जाएगा या कहीं ना कहीं कुछ डैमेज हो सकता है। करंट लग गया तो आपकी जान को भी खतरा हो सकता है, इसलिए हमें पीवीसी टेप ज़रूरी लगानी चाहिए। तो फ्रेंड्स इसको हम ज़्यादा लंबा ना रखते हुए हमारी जहाँ तक न्यूट्रल वायर कनेक्ट करते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया जहाँ पे एन लिखा होता है वहाँ पे हमने न्यूट्रल वायर कनेक्ट करना है। तो हम इसको यहाँ पे छील के और एन वाले पॉइंट पे जोड़ देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अभी ये हमारी वायरिंग इतनी कंप्लीट हो चुकी है। इसकी बारी है अभी टेस्टिंग करने की। तो अभी हम टेस्टिंग करके देखेंगे। यहाँ पे हम ग्रिड सप्लाई देंगे, यहाँ पे inverter की सप्लाई देंगे और यहाँ पे न्यूट्रल। मैं आपको बता देता हूँ फ्रेंड्स, पूरे घर में हमारा न्यूट्रल जो होता है वो कॉमन होता है, क्योंकि inverter भी उसी न्यूट्रल से चार्ज होता है जो हमारा ग्रिड से आता है। तो इसलिए हमें न्यूट्रल वायर अलग से देने की कोई ज़रूरत नहीं है।
ठीक है, अलग से देने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसलिए हमें न्यूट्रल एक ही कनेक्ट किया है यहाँ पे, और यहाँ पे ग्रिड सप्लाई और यहाँ पे inverter की। तो चलिए अभी इसको हम टेस्ट करते हैं। टेस्ट करने के लिए सबसे पहले हम इसको थोड़ा सीधा कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इसको हमने सीधा प्रॉपर तरीके से इसको सेट कर लिया है। अभी हम करते हैं इसकी टेस्टिंग। हमने यहाँ पे फेज वायर जो ग्रिड से सप्लाई आई उस वहाँ पे कनेक्ट कर दिया है, यहाँ पे हम inverter की सप्लाई को कनेक्ट कर दिया है। अभी हम करते हैं इसकी टेस्टिंग। टेस्टिंग करने के लिए हम लेते हैं एक बल्ब जो कि हमने होल्डर में फिट कर रखा है, तो इसको हम लगा लेते हैं इसके अंदर, socket के अंदर। तो अभी हम यहाँ पे टेस्ट करने वाले हैं। यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, अगर ये स्विच ऊपर की साइड है तो ऊपर की साइड हमारा रेड कलर का है जो कि ग्रिड से है, तो ये ग्रिड से ऑन होगा। ठीक है, तो इसको हम ऑन करते हैं तो अभी हमारा ये बल्ब ऑन हो गया है। ठीक है, इसको बाई चांस हम मान लेते हैं कि हम इसको ग्रिड से नहीं चलाना चाहते, inverter से चलाना चाहते हैं, तो inverter से चला सकते हैं। ठीक है, और मान लेते हैं इसको ग्रिड पे है और ग्रिड की सप्लाई अभी हमारी चली जाती है, तो इसको हम ग्रिड की सप्लाई को एक बार हम बंद कर देते हैं। तो ये ग्रिड की सप्लाई मान लेते हैं हमारी चली गई है, तो उस केस में हम क्या करेंगे, inverter की सप्लाई को ऑन कर देंगे। और हमें पता लग गया है कि ग्रिड की सप्लाई जो गवर्नमेंट से सप्लाई आती है वो दोबारा से आ गई है, तो उसको हम क्या करेंगे, इस तरह से ऊपर की साइड कर देंगे और हमारी ग्रिड से सप्लाई को चलने स्टार्ट हो जाएगी। और हमारा अगर काम हो जाता है तो हम यहाँ से इसको ऑफ कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हमेशा चालू रहने की कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो इस तरह से आप आसानी से एक socket के अंदर दो पावर को यूज करते कर सकते हैं आसानी से, बहुत ही आसानी से। friends, इस वीडियो में आपको कुछ समझ में ना आया हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ लीजिएगा। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।